तो आपको क्या लगता है जिस भाषा शैली का आप बड़े नेताओं के लिए प्रयोग करते हैं, क्या ये सही है या नहीं?
हम बड़े नेताओं के लिए वही भाषा शैली का उपयोग करते हैं, जो भाषा शैली वो हमारे लिए उपयोग करते हैं।
तो फिर आप में और उनमें क्या फ़र्क रह गया?
क-, Kavinder Gupta जी ने मुझे कहा कि ये सड़क से लाया हुआ बच्चा है, फिर उन्होंने कहा औकात, अपनी औकात में रहो। ये उनकी बात है। मेरी वो एज है अठारह साल, उनका I guess है सिक्सटी फोर के इतने, कितना हो गया मेरी एज का करो तो।
सत्य कहेंगे, सत्य लिखेंगे, सत्य चलेंगे। नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं State Samachar के साथ और मैं हूं रोहन चौधरी। जिस तरह से मौसम में गर्मी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, वैसे वैसे चुनावी गर्मी और राजनीतिक गर्मी भी दिन ब दिन बढ़ते जा रही है। लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं। Jammu kashmir के Jammu संभाग की बात करें तो पिछले दिन ही Congress ने अपनी चौथी लिस्ट में, अ, उधमपुर संभाग से और Jammu रियासी संभाग से दो कैंडिडेट्स का नाम जारी किया है। बता दें कि उधमपुर, उधमपुर संभाग से चौधरी लाल सिंह इलेक्शन लड़ने वाले हैं, वहीं, अ, Jammu संभाग से रमन भल्ला इलेक्शन लड़ने वाले हैं। आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए मौजूद हैं उन्हीं के बेटे, अ, जय सिद्ध भल्ला जी। अ, जय सिद्ध भल्ला जी, हम डायरेक्टली आपसे सवाल पे आएंगे।
जी।
आपके पिताश्री को पिछले, पिछले दिन टिकट मिली है, किस तरह से देखते हैं और किस तरह से तैयारियां चल रही हैं आपकी?
देखिए, बहुत अच्छे तरीके से तैयारियां चल रही हैं। कोई भी एरिया हो, कोई भी बूथ हो, ऐसा कोई जगह नहीं जहां भारतीय जनता पार्टी लीड रखने का दम रखे, क्योंकि बयान देना एक अलग बात है। बयान देने में हर व्यक्ति अपनी सरकार बनाएगा, Congress वाला Congress की बनाएगा, BJP वाला BJP की बनाएगा और एनसी वाला अपनी बनाएगा। पर जो ज़मीनी हकीकत होती है ना, जो बंदा रोड पे जाके लोगों से मिलके अपने वादे पूरे करवा सकता है, कैंपेन कर सकता है, असली में उसी की सरकार बनती है। हम जाकर डोर टू डोर कैंपेन कर सकते हैं, लोगों से मिल सकते हैं, भाजपा के लोग नहीं मिल सकते। किस मुंह से मिलेंगे? जो आपकी मैं विजयपुर की बात करूं, सांबा की बात करूं, ये कैसे जाएंगे आप बताओ घरों के अंदर? गुढ़ा सलाथिया की, जिन्होंने राजपूतों पे डंडे बरसाए, जिन्होंने डोगरों को बिकाऊ बोला, अ, राजपूतों को बिकाऊ बोला Kavinder Gupta जी ने, और डोगरों के ऊपर लाठियां चार्ज हुई, टीयर गैस के गोले छोड़े गए, ये किस मुंह से उनके घर में जाएंगे वोट लेने की आप हमको वोट दे दो? तो ये तो वोट लेने नहीं जा सकते। हम लेने जा सकते क्योंकि हम इनके साथ खड़े थे। सरोर की बात हो, आपका भी ये जो ओपन मेरिट इन्होंने कम किया उसकी बात हो, आपका जो भी एस्पिरेंट्स की मामला हो, एपटेक का बात हो, हम तो सब पे खुले आम से बात करते हैं भाई कि ये जो एपटेक है वो गलत है। और हमारा यही कहना है कि अगर Congress पावर में आती है, जो एपटेक कंपनी है उसको jammu kashmir से बैन कर दिया जाएगा, हटाया नहीं जाएगा। हटाएंगे तो BJP फिर ले आए, बैन ही कर देंगे हम जे एंड के से। क्योंकि आप बताओ जितने पेपर करवाए हैं एक ऐसा पेपर नहीं है जो लीक ना हुआ हो, एक ऐसा पेपर नहीं जिसका नाम सार्वजनिक ना हुआ हो, कौन है। अब मेरे को पर्सनली वक्त की बहुत मैं कीमत रखता हूँ, मुझे अपना वक्त बहुत प्यारा है। हर व्यक्ति को होता है, पैसा जाएगा आ जाएगा, वक्त किसी का नहीं आ सकता, चाहे वो गरीब का हो या अमीर का हो। इन लोगों ने इतने इतने साल इन लोगों को इंतज़ार करा के रखा, एक साल इंतज़ार, फिर से लीक, फिर से लीक करते करते एज स्क्रैप पॉलिसी इन्होंने जे के ए एस की 37 से 32 पे इन लोगों ने लाकर खड़ी कर दी। तो जो बंदे का लक्ष्य था, लक्ष्य भी गया और उम्र भी गई। तो जो जो पेपर लीक हुए हैं उन पे भी कार्रवाई की जाएगी और एस्पिरेंट और डेली वेजर्स पक्के करने की बात की जाएगी और स्टेटहुड को रिस्टोर किया जाएगा। ये मेन जे एंड के Congress की मांग होगी।
ठीक है, इंडिया की बात करें हम तो इंडिया वर्सेस एनडीए चल रहा है, वहीं Jammu Kashmir की बात करेंगे, खासकर Jammu संभाग की, तो Congress वर्सेस भारतीय जनता पार्टी चलने वाला है।
जी।
तो आपको क्या लगता है कि हम इंडिया और एनडीए लेवल की बात करते हैं कि why Congress and why not BJP, कोई पांच रीजन बताओ।
हम्म। ठीक है, याद रखते रहना। पहला रीज़न कि BJP पार्टी जो है वो केवल और केवल उद्योगपतियों की मदद करती है, और वो उद्योगपति नहीं जैसे नॉर्मल Jammu में जैसे महाजन होते हैं ये सब, उनकी मदद नहीं करती। किन की मदद करती है? जो BJP को फंड करते हैं, केवल उनकी मदद करती है। व्यापार करना कहाँ बुरा है, अच्छी बात है।
आप राहुल और कन्हैया कुमार वाली भाषा बोल रहे हैं, आप राहुल और कन्हैया कुमार वाली भाषा बोल रहे हैं।
मैं अटैक, हाँ जी, आप बात सुनिए ना, आप बात सुनिए। एप्ट एप्टेक बोल रहा हूँ आपको, मैं एक चीज़ बताऊँ, ऑक्सफैम रिपोर्ट 2023 आप जाके पढ़िएगा, 5% of the elite society owns more than 60% of the total wealth of India. जो हिंदुस्तान के 5% जो लोग हैं, जो इलीट, जो अमीर लोग हैं, उनके जो पैसा है वो 60% हिंदुस्तान के इकोनॉमी से ज़्यादा है। ये इतना अंतर्गत फैसला कैसे आ गया? 20 करोड़ कितना इन लोगों ने गरीबी रेखा के अंदर भेज दिया। पहला तो मैंने आपको बता दिया कि गरीब और अमीर की पार्शियलिटी इतनी है। दूसरा चीज़, लॉ एंड ऑर्डर के अंदर भारतीय जनता पार्टी एक फेलियर है। पंजाब के अंदर अगर हम बात करें, आपने देखा दो किसानों को गोली मार दी, कितने मारे जाते हैं वो छोड़ो, नाम ही जो जो उजागर होते हैं, सरकारी आंकड़ा तो कम ही आता है, चाहे कोई भी सरकार हो, एक रियलिटी बात बताऊं, ज़्यादातर कम ही आता है। गोली मार दी गई, प्रधानमंत्री से एक शब्द नहीं आया। मणिपुर की बात हो, हरियाणा की बात हो, ये हो गया आपका लॉ एंड ऑर्डर। तीसरा चीज़ मैं आपको एक बात बताऊं, प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं, जहाँ पे जो सेंसिटिव मुद्दे होते हैं उन पे बयान नहीं देते। मणिपुर पे क्यों नहीं बात करते, मणिपुर क्यों नहीं जाते? नू में लोग, मणिपुर में आप मुझे एक बात तो ये कहते हैं हम हिंदू हैं, हिंदू हैं, हम भी हिंदू हैं, आप भी हिंदू हैं, ज़्यादातर इंडिया की अस्सी एटी परसेंट हिंदू हैं। अब मुझे बताओ, मणिपुर में मिटीज लोग मारे गए, वो लोग भी हिंदू हैं। 30 मंदिरों को तोड़ा गया, मंदिर हिंदू का है।
नूह, हरियाणा के अंदर नूह, यादव लोगों की बस्तियां जला दी गई, यादवों को मारा गया। यादव भी हिंदू है, ओबीसी हिंदू है। वहाँ का सीएम एलविश यादव के साथ सिस्टम सिस्टम चला रहा था जब बस्तियां जलाई जा रही थी। उसके बाद डांगरी इंसिडेंट की बात करें, पाकिस्तान से फौजी आते हैं, पाकिस्तान की सैनिक आते हैं, वीर सैनिकों को शहीद कर जाते हैं, बच्चों को मार जाते हैं। कोई कोई आंकड़ा ही
तो क्या ये नई क्या ये नई बात है? ये क्या Congress के समय में नहीं था?
देखिए, ऐसी
इमरजेंसी जब लगाई गई थी इंदिरा गांधी के समय में,
मैं इस पे आऊँगा, आप प्रॉमिस इस पे आऊँगा, पहले कंप्लीट कर लूँ। अभी मैंने तीन आपको बता दिया ना, डा दूसरा हमने बता दिया कि डांगरी के अंदर वो आता है।
ये दूसरे में था।
तीसरा आपसे बात करूं बेरोज़गारी की, अगर हम आपसे हिंदुस्तान के अंदर बात करें, डिग्रियां हैं, सब कुछ है, वैकेंसीज बिल्कुल नहीं। अगर वैकेंसीज हैं भी हिंदुस्तान के अंदर, रेलवे की अगर बात करें, करीबन ये वरुण गांधी जी ने कहा था दो करोड़ के करीब तो केवल रेलवे के अंदर वैकेंसी, एक बंदा बताओ जो भर्ती हुआ। ये चौथा चीज़, ये नकली हिंदूवादी हैं। अब मुझे बताओ हिंदू कौन सी जानवर को माता मानता है? आप मुझे बताओ।
गाय को।
गाय को मानता है, बिल्कुल। ब्राह्मण ज़्यादातर गाय को माता मानते हैं। जे एंड के के अंदर ये इतना बोलते हैं Congress हिंदू विरोधी है, हिंदू विरोधी। हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी कौन से इलाके में, कौन से यूटी के अंदर है, स्टेट में, आप बताओ?
Jammu kashmir.
Jammu kashmir में है। हिंदुस्तान के अंदर गौ हत्या का बिल कौन सी जगह आया? सिर्फ जे एंड के के अंदर आया। कब आया? Congress पार्टी के अंदर आया। कहने का मतलब ये है कि जहां मुस्लिम इलाका सबसे ज़्यादा 77 76% मुस्लिम इलाका उस वक्त पे था, लद्दाख को इंक्लूड करके, वहाँ गौ हत्या का बिल तो Congress लेके आई, जो करेगा उसको सजा होगी। आरपीसी था, रणबीर पैनल कोड था, उसको हटा के आईपीसी किया, गौ हत्या का प्रतिबंध हट गया। ये गौ भक्त हैं? आप जवाब दो ना, ये गौ भक्त हैं कि गाय हत्या का जो प्रतिबंध था वो हट गया, किसके अंदर हटा? जानीपुर के अंदर आपने इंसिडेंट सुना, आ, सांबा के अंदर एक गांव पड़ता है, वहां पे भी एक इंसिडेंट की वीडियो है कि व्यक्ति मारने की, शहीद करने की कोशिश करता है। कहने का मतलब ये है, ये तो नकली हिंदूवादी लोग हैं जो कहते हैं हम गाय के वो। अगर आप रखवाले थे, आप भी बात करते यार गलत हुआ। आप मुझे बताओ, आज के बाद आप कार लेके जाते हो, जैसे जेब्रा पे आपका टायर टच होता है, एक सेकंड में आपका बिल कट के आ जाता है। उन बंदों की शक्लें क्यों नहीं सामने आई जिस बंदे ने वो किया? कैमरा नहीं, कुछ नहीं। जानीपुर जैसी जगह के अंदर ये हो रहा है। चौथा चीज़ टेररिज्म। जे एंड के की बात करूंगा क्योंकि जहाँ से मेरे को ज़्यादा नॉलेज है, बाकी जगह मैं आपको मणिपुर गिना चुका हूँ। 2023 रिपोर्ट के अनुसार जे एंड के के अंदर 45% जो है ग्रेनेड अटैक का स्पाइक हुआ है। अब आपको मैं एक गाल पे चांटा मारूं या दाहिने गाल पे चांटा मारूं, बात तो एक ही है। भारतीय जनता पार्टी वाले कहते हैं देखो जी पथराव कम हो गया, दाहिने गाल पे कम चांटा पड़ा पर बाहिने पे ज़्यादा बात पड़ा, बात तो एक ही है ना। आपको इधर मारूं इधर दर्द उतना ही होगा, वही बात है, 45% इंक्रीज हुआ। दूसरी चीज़ कश्मीरी पंडित्स, 2022 की मैं आपकी बात करूं, 30 कश्मीरी पंडित्स को मारा गया। 2009 से 2014 एक कश्मीरी पंडित का नाम बताओ Congress पार्टी के अंदर यूपीए टू के अंदर मारा गया हो। सामने आंकड़ा पता चलता है कौन बात कर रहा है। दूसरी चीज, जगती के अंदर फ्लैट्स किसने बनवा के दिए? Congress पार्टी। मैं ये नहीं कहूँगा हमने एहसान किया, भाई लोगों ने वोट दिया, हमको जो रेवेन्यू आता हमने किया, अपना जो कर्तव्य था कर्तव्य निभाया, इन्होंने अपना कर्तव्य ही नहीं निभाया। और जे एंड के के अंदर बात करूँ, प्रोटेस्ट हमारे अंदर भी होता था, ऐसा मैं ये नहीं बोलूँगा, ये मैंने आपको चौथा पॉइंट अब मैं आपको बता रहा हूँ, डेली वेजर। ऐसा नहीं कहूँगा कि डेली वेजर जो थे हमने सारे पक्के कर दिए, नहीं, कुछ रह भी गए और अपनी गलती मान लीजिए, कुछ नई वैकेंसीज होती, पर जब वो प्रोटेस्ट करते थे करने दिया जाता था। ये नहीं आज किया लाठी चार्ज कर दो, जेल बंद कर दो, महंगाई बढ़ा दो। पांचवा चीज़, हमारे लीडर अकाउंटेबिलिटी मानते थे। Congress पार्टी के अंदर कहीं पे कोई चीज़ होती थी उसी वक्त वहाँ पे कितनी जगह मैं आपको चीज़ बताऊँ, कोई चीज़ हुआ हो, चाहे बगलपुर का हुआ, सीएम रिज़ाइन करता था। जो उधर हुआ था आपका छब्बीस ग्यारह हुआ था महाराष्ट्र में, उसका देशमुख साहब वहाँ के विकास राव से उन्होंने इस्तीफा दिया था। जब होम मिनिस्टर था, जैसे खबर आई हमला है, होम मिनिस्टर अपने घर में गया, बाहर मीडिया आई, जैसे अंदर गया कुर्ता बदल के आके बंदे ने बोला कि हाँ भाई हमारी पार्टी गलत है, हमारी पार्टी ने गलत किया। असम में राइट्स हुए थे आई गेस 2012 के 13 में हुए थे। असम के सीएम तरुण गोगोई जी ने खुद अपनी सरकार को क्रिटिसाइज किया था, यू, यूपीए ने हमको फोर्सेस नहीं भेजी। हमारी पार्टी जहां गलत थी हमने एक्सेप्ट भी किया। BJP के अंडर अब मैं आपको बात बताऊं, आपका ये आपका जो आपकी यहाँ के हमारे वो थे, क्या बोलते हैं इसको, एमएलसी थे विक्रम रंधावा जी, वो बयान देते हैं कि जितेंद्र सिंह जी करप्ट हैं। यहाँ के जो आपके सत्यपाल मलिक जी कहते थे जितेंद्र सिंह जी करप्ट हैं। एक ईडी का छापा बताओ जो गया हो। अब एक बात कह रहे हैं, पता नहीं चलाओगे नहीं चलाओगे, आप ही की यहाँ से मीडिया ने एक वो बताया था कि जो इन्होंने गांव को ऑन किया था, कौन सा किया था, उधमपुर की कहाँ पे इन्होंने गांव को ऑन किया था। चीफ एग्जीक्यूटिव तक के वहाँ पे आपके वहाँ सवाल पूछने के लिए भेज दिया गया ईडी उसको कि आप बताओ आपने कैसे छापा। ये तो आप ही की इसकी बात बता रहा हूँ, बाकी लोग तो डालते भी नहीं डर के मारे। ये हालत है जे एंड के में, इंडिया में 161 पे मीडिया वो भेज दिया हुआ है। फिर आप मेरे को बताओ, मेरे पिता को डेढ़ साल हाउस अरेस्ट रखा गया। मेरे पिता यही बोलते थे, यार अपराध ही बता दो, कोई कुछ किया हो किसी का लिंक हो, अपराध ही नहीं पता चला, डेढ़ साल हाउस अरेस्ट रखा गया। सामने पता चलता है भारतीय जनता पार्टी लोगों के विरोधी है। एक चीज़ और, अब आपने पांच बोले, देखो मैंने कितने गिना दिए, आप बोलोगे सत्तर गिना देंगे पर आपका फिर टाइम एग्जॉस्ट हो जाएगा। उसके बाद हिंदुस्तान में ओबीसी को कितना रिजर्वेशन मिलता है? 27% मिलता है। जे एंड के में 8% मिलता है। BJP कहती है देखो भाई हमने आपको आठ दे दिया, आठ का आठ, आठ तो पहले भी था। ये खुशी मनाने की बात है। हिंदुस्तान में 27% मिलता है, Jammu Kashmir में 8% मिलता है। 27 का 27% ओबीसी को रिजर्वेशन मिलना चाहिए, ये मेरा मांग है। और मैं ओपन जनरल के खिलाफ भी नहीं हूँ। जनरल का जो ओपन मेरिट रिड्यूस करके आपने उसका 50 था उसको 30 कर दिया, कहने को तो 40 है, 10% हॉरिजॉन्टल कर दिया, 6% आपने एक्स सर्विसमैन को और force person person with disabilities को कर दिया। अच्छी बात होती जो बॉर्डर एरिया का रहने वाला सही हकदार वो है जब उनकी बढ़ाई जाती। बॉर्डर एरिया के ऐसे लोग हैं जो 18 साल के हो गए जो सूरज को उगते हुए नहीं देख पाते। क्यों? स्कूल आठ बजे लगता है, बेचारों को दो दो घंटे लग जाते हैं, रोडों की ऐसी खस्ता हालत है, दो घंटे पहले जाते हैं, ऊपर तक देखने का टाइम नहीं हो पाता। वहाँ के हकदार थे कि उनका बढ़ाया जाता, ओबीसी का बढ़ाया जाता, general seventy five percent of the Jammu population is general, अच्छा होता जब इन लोगों का बढ़ाया जाता। आपने तो इन सब लोगों का काम कम कर दिया ना, असली रिक्वायर तो ये लोग थे। तो BJP पार्टी जो है बिल्कुल गलत तरीके से अगर लाना था पूरा सोच समझ के डिस्ट्रिक्ट वाइज, इस डिस्ट्रिक्ट में जैसे ओबीसी ज़्यादा है ओबीसी को एज देते, जिस जगह जनरल ज़्यादा है वहाँ जनरल को एज देते। I guess जैसे रियासी की मैं आपसे बात करूँ, बाकी जगहों की बात करूँ, तो इनको कोई प्लानिंग नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और मीडिया मैनेजमेंट ज़्यादातर, मैं ये नहीं बोलूँगा आपका या उनका, ज़्यादातर इन्होंने मीडिया मैनेजमेंट किया, ये BJP के काम है जो वोट नहीं देने चाहिए। और Congress के नेता आठ हज़ार कुछ समथिंग किलोमीटर टोटल चले, लोगों से मिले, BJP की तरह एरोगेंस नहीं थी। जितेंद्र सिंह जी को एक व्यक्ति ने कमेंट किया था कुछ कि आपने कहा था हम नौकरी देंगे, आपने कहा नौकरी दी। आगे से वो व्यक्ति क्या जवाब देते हैं कि अच्छा है अगली बार समझदार व्यक्ति को वोट देना, मत दो वोट, मुझे आपका वोट दीजिए। हमने भी लीडर देखे हैं, एरोगेंस हमने भी देखी है। हमारी तो सत्तर साल सरकार थी, हमारे में सत्तर साल के बाद घमंड नहीं पैदा हुआ, हुआ भी होगा थोड़ा, ये तो पाँच साल के बाद इतनी घमंड में आ गए। खुद सोचो, ये Congress और BJP का फर्क है। Congress में
चलो, आज थोड़ी आपकी भाषा शैली में फ़र्क दिख रहा है। जो आपके बाकी के इंटरव्यू होते हैं, काफ़ी जो आपसे सीनियर नेता हैं उनको आप जिस तरह की भाषा शैली का उपयोग करते हुए दिखाई देते हैं वैसा आज नहीं दिख रहा। तो आपको क्या लगता है जिस भाषा शैली का आप बड़े नेताओं के लिए प्रयोग करते हैं, क्या ये सही है या नहीं?
हम बड़े नेताओं के लिए वही भाषा शैली का उपयोग करते हैं, जो भाषा शैली वो हमारे लिए उपयोग करते हैं।
तो फिर आप में और उनमें क्या फ़र्क रह गया?
क-, Kavinder Gupta जी ने मुझे कहा कि ये सड़क से लाया हुआ बच्चा है, फिर उन्होंने कहा औकात, अपनी औकात में रहो। ये उनकी बात है। मेरी वो एज है अठारह साल, उनका I guess है सिक्सटी फोर के इतने, कितना हो गया मेरी एज का करो तो thirty fifty four, three point five times वो मेरे से एज में बड़े हैं।
सिक्सटी फोर के करीब।
बंदा टिप्पणी किस पे देता है? या वो जिससे भयभीत होता है या वो जिसको अपने से बड़ा नेता मानता है, यही बात है।
हम्म।
अब वो मुझे बताएं, या वो मुझसे भयभीत हैं या मुझे वो बड़ा नेता मानते हैं कि वो मेरे पे जवाब देते हैं। मुझे कहने में कोई नहीं कि हाँ भाई वो अच्छी पोस्ट पे रहा है, कोई डिप्टी सीएम कोई मिनिस्टर पे, तो हम बोले समझ भी आता है कि नहीं है, हाँ। पर अगर वो मेरे जैसे के लिए बोल रहे हैं, जब मैं एक Congress का एक छोटा सा कार्य करता हूँ, सामने डर दिख जाता है। हम में उनमें ये फ़र्क है कि हम तमीज़ से जवाब देते हैं और वो बदतमीज़ी से जवाब देते हैं। हम उनसे सवाल पूछते हैं। अब मुझे एक बात बताइए, एक व्यक्ति अपराधी है, गुनहगार है, क्या उसको गुनहगार अपराधी कहना गलत है? नहीं है ना। वैसे ही हम सवाल पूछते हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी से, 186 करोड़ रुपए आपको देविका का प्रोजेक्ट आया था, मेरे को आप एक करोड़ का हिसाब दो, एक करोड़ का काम किया, सो सारी बातें छोड़ो, एक करोड़ का हिसाब नहीं। टाइलें टूटी हुई थी, आज भी टूटी फूटी हुई हैं, जो उसमें वो गड्ढे वो बनाए जाते हैं ऊपर से प्लाव डाल के एल्यूमिनियम, वो भी बिल्कुल वैसे ही है। स्टेयर्स देखोगे तो टूटा हुआ है। जो आपको वो कौन सी वाली जगह पड़ती है सांबा के अंदर जो मानसर पड़ता है, वो जो आपने देखा होगा जिसपे चल के जाते हैं मछलियों को देने, लकड़ी का बना हुआ, उसकी हालत अभी ऐसी थी एक साल पहले कि बंदा गिर के मर जाता, ऐसे पूरा टूट के ऐसे पूरा स्क्रैच बना था। अभी भी थोड़ा बहुत उसमें चेंज किया और मेजर वो चेंज नहीं किया। हम यही पूछते हैं कि इतना फंड आता है दस साल के अंदर, अभी एक टाइम किसने आर्टिकल डाला था, डिलीट कर दिया डॉक्टर साहब, दस साल में उनकी वेल्थ डबल हुई है। हम ये नहीं बोलते गलत है, बट हम इतना बोलते हैं कि आप इसका हिसाब ही दे दो, एटलीस्ट एक बयान ही दे दो छोटा सा। Jammu Kashmir में युवा राजपूत सभा, स्पेशली राजपूत कम्युनिटी ने प्रोटेस्ट किया आपके घर के 500 मीटर के बाहर कि आपने हमारी सभा के ऊपर बयान क्यों नहीं दे रहे हो, राजपूतों को बिकाऊ बोल रहे हैं, लाठियां बरसा रहे हैं, वो वहाँ मिलने नहीं जाते हैं। ऋषि सुनक 4080 किलोमीटर दूर रहता है, वो वहाँ उनसे मिलने चले जाते हैं, फोटो खिंचाने, और कहते हैं देखो मैं हिंदुस्तानी हूँ, अपने हिंदुस्तानी भाई के साथ मिल रहा हूँ। तो जनता बेवकूफ़ है, जनता को समझ नहीं आता।
चलो भल्ला जी, बात करते हैं Congress की। ग्राउंड लेवल पे उतनी सक्रिय नहीं दिखती है। हम Jammu संभाग की ही बात करेंगे। Congress से ज़्यादा आम आदमी पार्टी और शिवसेना सक्रिय दिखाई देती है, चाहे प्रदर्शन की बात करें चाहे कुछ भी हो। क्या कारण है और क्यों आपको वोट देगी, क्योंकि आप दिखते ही नहीं होता।
देखिए, हमारी पार्टी ज़मीनी स्तर पे लड़ाई भी लड़ती है, ऐसी बात नहीं है। कुछ जगह पे जो एक रिक्वायर्ड मीडिया कवरेज होता है कहीं पे नहीं मिल पाता। एज़ कंपेयर टू BJP उनको थोड़ा एज मिल जाता है कि उनको ज़्यादा रिसोर्सेज होने के कारण उनका वो हो जाता है। हम भी एग्रेसिव करते हैं, ऐसी बात नहीं, बट हमारी पार्टी नेशनल पार्टी है। तो जो नेशनल पार्टी होती है हर एक बयान सोच समझ के देना होता है। आपने जिनकी बात की, अब ये नई नई पाँच सात साल आठ साल पहले आई हैं, हड़बड़ाहट में आके बयान देना। हमारा पूरा नेशनल पार्टी होता है डिप्लोमेटिक बिल्कुल बयान देना, किसी के मन को ठेस ना पहुंचे। सेक्युलरिज्म पे अगर हम बात करते हैं, हमारा मेन मतलब ये सब मजहब के और सब व्यक्ति खुश रहे। प्रोटेस्ट
सभी सभी मोदी चोर हैं, सभी मोदी चोर हैं, ये कितना सोच समझ के था बयान?
दे, देखिए, इनका आपने मतलब उन्होंने बोला नीरव मोदी और नरेंद्र मोदी जी और तीसरे वो एक और ललित मोदी जी, और उन्होंने बोला जहाँ भी कोई घपला होता है, कोई अमाउंट मिस होता है, वहाँ ये इनका नाम क्यों होता है? जैसे कि हम इनकी अगर
ये नहीं कहा गया था, कहा गया था सभी मोदी चोर सभी मोदी चोर।
उनके अंदर उनके ना, सारे चोरों के नाम के आगे मोदी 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 को लगा होता है।
आप ये बोल सकते हो कि उनकी इंटेंशन वैसी नहीं थी।
उनके नाम, उन्होंने कहा कि सारे चोरों के नाम के आगे मोदी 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 क्यों होता है? ये राहुल जी राहुल जी ने ये कहा था कि जो सारे चोर होते हैं इनके नाम के आगे मोदी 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 क्यों होता है, उन्होंने ये बयान दिया था।
ये नहीं, आपने, आपने बयान नहीं सुना है।
अब इसका जो कहने का मतलब था आप समझे नहीं। जैसे एक कमेंट होता है, एक कमेंट करना, और अगर उनको सुप्रीम कोर्ट ने राहत दी है तो कोई तो बात होगी कि राहत मिली है, अगर गलत होती तो क्यों उनको राहत मिलती। और वैसे भी एक जो ग्रुप का आप डिफेमेशन करते हो वो आप तब तक प्रूव नहीं कर सकते जब तक वो इंटेंशनली पर्सन के ऊपर कमेंट ना किया गया हो, इसीलिए वो बचे, इसीलिए बचे।
वही तो मैं बोल रहा था कि आपको क्या लगता है कि इंटेंशन, इंटेंशन नहीं थी उनकी इस चीज़ के लिए, राइट?
दूसरी देखिए इंटेंशन नहीं। अब मुझे एक बात बताओ, आज की वजह से कभी कोई आम बंदा भी बोल देता है कि यार आर्मी जो है वो कार ऐसे सही से नहीं चलाती, कोई आम बंदा ऐसे बोल देता है कि कुछ बोलते हैं पुलिस वाला पैसे लेते हैं, ऐसे लोग कभी कभी कमेंट कर, इसका मतलब ये थोड़ी कि वो आर्मी विरोधी हो गए, वो पुलिस विरोधी हो गए हो गए। उनके कहने की मंशा क्या थी? कर्नाटका के अंदर कोलार के अंदर उन्होंने ये स्पीच की थी, 2019 लोकसभा से पहले स्पीच की थी कि आप जो कहते थे हम इतना पैसा लाएंगे, इतना सब देंगे, वो फंड क्यों नहीं अभी तक आया? उनका कहने का मतलब ये था। चोर क्या हो गया कि जो पैसा पूरा आपका मतलब कि संपत्ति ले, उन्होंने बोला कि आपके यहाँ पे जो टैक्सेस हैं साउथ इंडिया में ज़्यादा टैक्स इम्पोज होता है as compare to north India. अगर मैं आपको बात करूं सौ रुपया, अब मेरे को आंकड़ा थोड़ा सा मैं भूल गया, एक रुपया अगर कुछ होता है तो I guess zero point seven की सिक्स, अब मुझे याद नहीं, अगर ये गलत हो तो मैं पहले क्षमा मांग लूँगा। सेवन की सिक्स जो पैसा अमाउंट होता है, मनी होता है, वो एक रुपये के ऊपर जो होता है कुछ टू रुपया उनका टैक्स लगता है। एज़ कंपेयर टू बिहार एक रुपये पे जीरो पॉइंट फिफ्टीन परसेंट वो लगता है। उनका कहने का मकसद ये था कि जब वो बंदा टैक्सेस इतना दे रहा है तो वहाँ डेवलपमेंट क्यों नहीं हो रही BJP के राज के अंदर। उन्होंने कहा उस इंटेंशन से था, को थोड़ा तोड़ मरोड़ के अगर सुप्रीम कोर्ट ने राहत दी तो कोई तो बात होगी।
ठीक है, मतलब ये है कि उनका आईटी सेल ज़्यादा स्ट्रांग है एज कंपेयर टू Congress, राइट?
देखिए बात स्ट्रांग की, देखिए जिसकी अब सरकार है, जिसके पास पैसा है, वो तो ऑब्वियस सी बात है वो स्ट्रांग होगा, इसमें झूठ क्यों बोला। जिसके पास पैसा है, आप इलेक्टोरल बॉन्ड देखो, अभी उधमपुर के अंदर कहीं पे वो आया कि जिसने पता नहीं क्या हाईवे कुछ बनाया, उसका भी नाम आया, तीस करोड़ चालीस करोड़ कितना इलेक्टोरल बॉन्ड सरकार को दिया। सामने सामने यार आंकड़ा आता है, बंदा इस पे आप क्या झूठ बोले। अंबानी जी, इनकी जो भी वो कंपनीज थी, सेल कंपनीज, उनका सारा पैसा उधर वो शो करवाया हुआ है, तो सामने पता चलता है जब इतना पैसा जाएगा।
चलिए ये सब तो आ गया साथ साथ में। अभी हम Jammu संभाग की बात करते हैं।
हम्म।
मेन जो लोगों की नज़र होने वाली है वो कठुआ उधमपुर सीट में, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी वाले डॉक्टर जितेंद्र सिंह को शेरे डुग्गर बोलते हैं। वही बात करेंगे हम Congress की। अभी जो Congress ही है फिलहाल, जो लाल सिंह के समर्थक हैं उन्हें शेरे डुग्गर बोलते हैं। यानी कि इस बार का जो मुकाबला है शेरे डुग्गर वर्सेस शेरे डुग्गर होने वाला है।
देखो भारतीय जनता पार्टी वालों के बोलने से क्या होता है, वो तो सौ बयान देता है।
नहीं मतलब हम, मुझे अपना सवाल पूरा करने दो, अभी मैं आ रहा हूँ उस पर।
जी।
तो इन दोनों में मुकाबला होने वाला है।
हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी का कहना है वो डोगरों के लिए काफ़ी काम कर रहे हैं।
वैसा ही Congress भी कहती है। और जिनको आप इस समय नया नया पार्टी में लेके आए हो तो उन्हें शेर डुग्गर भी कहा जाता है। तो क्या लगता है कि इसमें से कौन सा सच्चा डोगरा है?
देखो, भारतीय जनता पार्टी वाले शेरे डुग्गर कहते हैं, जनता शेरे डुग्गर नहीं कहती। शेरे डुग्गर वो जो अपनी रियासत की लड़ाई लड़े, शेरे डुग्गर वो जो डोगरा को करने की बात करे, ना कि बाहरियों को। और जो देखिए, शेरे डुग्गर तो लाल सिंह, लाल सिंह जी बिल्कुल हैं, किसने बोला नहीं है।
दोनों में से किसको आप शेर डुग्गर बोलेंगे? चौधरी लाल सिंह को? ठीक।
लाल सिंह जी बिल्कुल हैं, क्योंकि उन्होंने स्टेट की लड़ाई लड़ी, जो सारा रिसोर्सेज बाहर भेज दिया गया। एक इधर हाथी मारी मोहिनी थी, हाथी तक को बाहर भेज दिया गुजरात के अंदर, रिसोर्सेज सारा अफसर बाहर का लगा दिया इन लोगों ने। इतना अगर ये बेड़ा गर्क कर रहे हैं जे एंड के का अंदर, सारा रिसोर्स बाहर वाला ले रहा है, हिंदू Jammu Kashmir का बंदा का रिसोर्स ही नौकरी ही कहीं पे नहीं है, तो बंदा क्यों ना इसको सवाल उठाए। जब स्टेट तोड़ी एक बयान ही दिखा, डोगरा स्टेट और सब्जेक्ट इन लोगों ने ख़त्म किया, तब इनका एक बयान है।
किसने किया था? वही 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 वही, उसी पे मैं आऊँगा। किसने ख़त्म किया था?
जो स्टेट सब्जेक्ट लाया भारतीय जनता,
डोगरा, हम डोगरा सर्टिफिकेट की बात करेंगे।
देखिए देखिए लाने की बात हमारे,
किसके समय काल में हुआ था? नहीं, आप बताइए किसके समय काल में हुआ था? अगर आपके जहन में है तो बता सकते हैं आप।
देखिए लाने की जो,
आप जिनको शेर डुग्गर बोल रहे हैं उनके समय काल में ही डोगरा ये जो डोगरा सर्टिफिकेट है वो ख़त्म हुआ था।
जी।
तो किस बेस पे आप बोल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने ये ख़त्म किया?
देखिए जब लाया गया,
उस समय टेन्योर इनका थोड़ी ना चल रहा था।
देखिए जब लाया गया तो हमारे पिताश्री ने ही मांग उठाई थी कि इस चीज़ को लाया जाए, तब लाया गया। तब पर सरकार, अगर आप बात करो, अगर ऐसा हो ना कि Congress की फुल फ्लैश सरकार होती तो मैं अपने ऊपर ब्लेम बिल्कुल लेता। पर आप जब भी देखोगे एक Jammu Kashmir में जब भी एक मैंडेट दिया है वो एक फ्रैक्चर्ड मैंडेट दिया है। यहाँ तक 2014 में भी जो मैंडेट था वो क्लियर किसी को नहीं था, एक फ्रैक्चर्ड दिया है। Congress को 12 सीट, 14 सीट आउट ऑफ 90, ये Congress को, वो भी लद्दाख से आती थी 4 सीटें, ऐसा लोगों का वहाँ पे मैंडेट दिया गया। तो इसके ऊपर तब सरकार एनसी पीडीपी उसके वक्त थी। यहाँ होता कि हमारा, हाँ हमारा सीएम होता तो हम बिल्कुल बात मानते। इस चीज़ का सवाल अगर एनसी से किया जाए, क्योंकि मेजोरिटी उनके पास थी, उनके पास इतनी ज़रूरत थी कि वो फैसला चाहते बिना हमारे अप्रूवल के भी वो हो जाता। स्टेट सब्जेक्ट तो इन्होंने डोमिसाइल के अंदर कन्वर्ट किया, चलो हमारे अंदर हुआ, मैं हम मानते हैं।
भल्ला जी, भल्ला जी, हम बात कर रहे हैं डोगरा सर्टिफिकेट की। आप जिन्हें शेर डुग्गर बोल रहे हैं उनके टेन्योर में ख़त्म हुआ था, तो आप ब्लेम लगा रहे हैं एनसी पे। तो क्या उस समय जिस तरह से लगातार इस समय Congress प्रदर्शन करते हुए दिखाई दे रही है, क्या उस समय उस लेवल का प्रदर्शन नहीं कर सकती थी कि डोगरों को उनका हक वापस जो है वो एज ए मेंटेन एज मेंटेन रखा जाए?
देखिए मेरी बात देखिए, लाने की लाने की जो मांग थी और जो लाया भी गया थोड़े बहुत, वो लाया पिताश्री ने, मतलब बड़ा मेहनत उस पर बयान वगैरह सारा कुछ दिए थे कि उस लाया जाए, ऐसी बात नहीं। पर तब सरकार जो थी जे एंड के के अंदर, अगर मैं बात करूँ, मेजोरिटी नेशनल कॉन्फ्रेंस के अंदर थी, तो उसका अगर सवाल उनसे किया जाए कि सीएम उन्हीं का था, यहाँ होता हमारे जैसे कासिम साहब थे या कुमारा होता तो हम आपका बिल्कुल बात इस चीज़ को एक्सेप्ट करते।
तब सरकार नेशनल कॉन्फ्रेंस की थी। और जे एंड के में अगर हो कि फुल फ्लेज Congress आए या फुल फ्लेज कोई भी पार्टी है, फिर बात बनती है। पर जब फ्रैक्चर्ड जैसे पैंथर पार्टी को लेकर ये सारा कुछ लेकर जब क्लियर वो ना हो तो इसके ऊपर एक उस पार्टी पे इल्ज़ाम लगाना जो दूसरे या तीसरे नंबर की पार्टी है, वो चीज़ हम थोड़ी गलत मान सकते हैं।
चलिए ठीक है, इस बार दो शेरे डुग्गर आपस में टकराते हुए दिखाई देंगे।
एक जिनको आप शेर डुग्गर कह रहे हैं, ए, अच्छा जिनको मतलब जनता वो BJP
मैं नहीं बोल रहा, मैं दो शेरे डुग्गर, एक Jammu से और एक उधमपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी से। अभी कौन है ये आप अच्छे से जानते हैं, ये अभी जनता जो देख रही है ये भी अच्छे से जानती है, क्योंकि जो भी चुनावी रिजल्ट्स होंगे वो आने वाले समय में जल्द ही पता चल जाएंगे लोग किन के फेवर में हैं या नहीं है।
देखिए।
बाकी चुनावों को लेकर क्या कुछ अपडेट होते रहेगी State Samachar के माध्यम से हम आपके सामने साझा करते रहेंगे। फिलहाल के लिए इजाज़त चाहते हैं।